हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम इमरान है और आप देख रहे हैं Eminent Arts Academy. आज हम 6th class की बुक honeysuckle, जो कि इंग्लिश textbook है, उसकी पोएम नंबर थर्ड करेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। इससे ये होगा कि फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। The quarrel, ये एक झगड़े के बारे में है। क्वेरल का मतलब एक झगड़ा होता है जो पोएट अपने भाई से हुए बचपन में झगड़े को याद करते हुए बताते हैं और उसके बारे में वो हमें बताने की कोशिश करते हैं कि इस तरीके के झगड़े हर किसी के साथ होते हैं। तो क्या होता है, देखिए, it is common for brothers and sister to quarrel. ये आम बात है कि भाई और बहनों में झगड़े होते हैं। Although sometime they may not even be able to say why, और कभी कभार तो ये तक नहीं पता होता, वो ये भी नहीं कह सकते वो किस बात पे झगड़ रहे हैं। But how long do such quarrel last, पर इस प्रकार के जो क्वेरल्स होते हैं, झगड़े होते हैं, वो कितने देर तक चलते हैं। How do the end, और वो कैसे ख़त्म होते हैं। Let's see. I quarrelled with my brother, I don't know what about, one thing led to another and somehow we fell out. I quarrelled with my brother, मैं अपने भाई के साथ लड़ा। I don't know what about, पता नहीं किस बात पे लड़ा, लेकिन एक चीज़, one thing led to another, एक चीज़ के बाद एक चीज़ होती गई। एक चीज़ ने मतलब किसी छोटी बात पे वो क्वारल स्टार्ट हुआ और होते होते किसी और बातों पे ही शुरू हो गई लड़ाई। And somehow we fell out, और हम इन्हीं में ही लगे रह गए। The start of it was slight, जो इसकी शुरुआत थी वो बहुत ही ज़्यादा स्लाइट थी, मामूली थी, छोटी बात पे हुई थी। The end of it was strong, और लेकिन जो इसका अंत था वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हुआ। He said he was right, उसने कहा कि वो सही है। I knew he was wrong, पर मुझे पता था वो गलत है। ऐसा ही होता है झगड़ों में, एक पक्ष बोलता है कि आ, मैं सही हूँ और दूसरा बोलता है कि मैं सही हूँ। He hated another one another, we hated one another, हम एक दूसरे से नफरत करते थे। The afternoon turn black, और जो आफ्टरनून है यानी दोपहर से झगड़ा शुरू होता था और ब्लैक होने तक यानी अंधेरा होने तक चलता ही जाता था। Then suddenly my brother thumped me on the back, फिर जो मेरा भाई है उसने मेरे बैक यानी कि पीठ पर थपथपाया और एंड सेड, और कहा, ओह कम ऑन कम अलोंग, अरे चलो छोड़ो भी, we can't go on all night, हम ऐसे पूरी रात नहीं लड़ सकते। I was in the wrong, मेरी ही गलती थी। So he was in the right, तो अब उसने अपनी गलती मानी, इसलिए वो अब सही था। तो स्टूडेंट्स, ये एक पोएम थी जिसको लिखा है Eleanor Farjeon ने। स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको ये पोएम समझ में आई तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Thank you friends.